सो MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। NEET एप्लीकेशन फॉर्म 2023 वालों के लिए बहुत ही बड़ी गुड अपडेट यहाँ पर रहने वाली है। अगर आप भी NEET एप्लीकेशन फॉर्म 2023 का फिलअप करना चाहते हैं तो एनटीए द्वारा यहाँ पर बहुत बड़ी GOOD NEWS जारी हो चुकी है। यहाँ तक कि न्यूज़ के माध्यम से भी गुड अपडेट जारी हो चुकी है। NEET application form starting date, closing date और एग्ज़ाम डेट। एग्ज़ाम 2023 का बहुत ही जल्द होने वाला है, तो प्रिपरेशन आपको थोड़ा जल्दी करनी होगी। तो पहले देख लेते कि आपके फॉर्म कब से भरे जाएंगे और यहाँ पर कौन-कौन सी योग्यता आप में होना चाहिए, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके पास होना चाहिए ताकि फॉर्म आप फिलअप कर सको। एग्जाम का पैटर्न क्या रहने वाला है, पूरा क्राइटेरिया यहाँ पर देख लेते हैं। तो न्यूज़ के माध्यम से बहुत बड़ी गुड अपडेट यहाँ पर जारी हो चुकी है। सो विद्यार्थियों, एप्लीकेशन फॉर्म 2023 को लेकर पत्रिका ने बहुत ही बड़ा यहाँ पर अपडेट जारी किया है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, NEET 2023 जल्द जारी होगी तिथियां, जाने कैसे करें आवेदन और कब आपको करना है अप्लाई, पूरा यहाँ पर देख लेते हैं। ये जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, NEET 2023 के लिए नेशनल टेस्ट एजेंसी द्वारा जल्द की जानकारी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, थोड़ा स्क्रॉल डाउन हम यहाँ पर कर लेते हैं। ये देखिए, तो थोड़ा इसको पढ़ लेते हैं यहाँ पर। सो विद्यार्थियों, यहाँ पर पत्रिका ने खुलासा किया है कि परीक्षा के लिए उम्मीदवार छात्रों को 12वीं कक्षा में भौतिक विज्ञान होना चाहिए, रसायन विज्ञान होना चाहिए, जीव विज्ञान आपके पास होना चाहिए और इंग्लिश सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए, कोई भी, यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी आपके पास होना चाहिए। क्लियर। और जो छात्र इस वर्ष 12वीं कक्षा में पढ़ रहे हैं वो भी इस परीक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं। बहुत बड़ी बात है ये। अगर मान लो आपका रिजल्ट नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं, और रिजल्ट की वैसे जरूरत भी नहीं होती। अगर आप 12वीं में पढ़ रहे हो ना तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके पास 12वीं की मार्कशीट नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो सिर्फ 10वीं की मार्कशीट से, क्योंकि आपको पता है कि आपका जो रिजल्ट आता है 12वीं का वो मई जून जुलाई तक आता है, ठीक है। बट आपके फॉर्म उससे पहले ही अप्लाई हो जाते हैं ना, तो इसीलिए 12वीं की मार्कशीट यहाँ पर जरूरी नहीं है। 10वीं की मार्कशीट से भी काम चल जाएगा, चिंता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि आपका जो रिजल्ट है वो देर से आता है, तो ऐसे में फॉर्म आपको पहले ही भरना होता है। क्लियर। अब आ जाते हैं आगे। जैसा कि पिछले साल आपका जुलाई में एग्जाम हुआ था, ठीक है, बट अब जो संभावित डेट है आपका मई में एग्जाम होगा और फॉर्म की डेट भी अभी हम आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पर थेरा लैंग्वेज में ये पेपर होता है विद्यार्थियों, इंग्लिश हिंदी तो रहता ही है, इसके अलावा जो बाकी की लैंग्वेज है ना वो भी इसमें रहती है। और यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म की चर्चा हम जरूर करेंगे रिपोर्टर के अनुसार, बट उससे पहले कुछ अपडेट यहाँ पर देख लेते हैं।
विद्यार्थियों, सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके एप्लीकेशन फीस की। अगर आप जनरल कैटेगरी में आते हो तो फॉर्म की फीस आपकी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, सोलह सौ रुपये लगेगी। अगर आप यहाँ पर ओबीसी में आते हो तो पंद्रह सौ रुपये। अगर आप S C S T category में आते हो, पी डब्ल्यू डी में आते हो तो आपका नौ सौ रुपये आपका मात्र यहाँ पर एप्लीकेशन फीस लगने वाला है। तो चलिए विद्यार्थियों, NEET 2023 एग्जाम का ओवरव्यू यहाँ पर देख लेते हैं। कब आपको भरना है, कौन इसको कंडक्ट करवाएगा, क्या पैटर्न रहेगा। NEET 2023 इसका फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, national eligibility cum entrance test, ये होता है NEET का फुल फॉर्म। इसके जो फॉर्म है ऑनलाइन आपको भरना होगा और इसका जो एग्जाम है वो ऑफलाइन होता है, ठीक है, पेन पेपर के माध्यम से। क्वेश्चन वही आपका ऑब्जेक्टिव आएंगे, चिंता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। एनसीईआरटी के माध्यम से भी आप इसको हासिल कर सकते हो सक्सेस, क्लियर। और ऑफिशियल वेबसाइट आपको पता है सही। अब देखो विद्यार्थियों, NEET 2023 एग्जाम डेट, अब यहाँ पर डेट आप देख लो, ये एक्सपेक्टेड डेट यहाँ पर दिखा रखी है फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर 2022, दिसंबर में मंथ में यहाँ पर निकलने के पूरे पूरे चांसेस यहाँ पर लग रहे हैं एक्सपेक्टेड डेट। और इसके बाद जो क्लोजिंग डेट रहेगी वो दिसंबर के लास्ट तक दिखा रखी है। अब इसमें करेक्शन का मौका भी मिलेगा आपको जनवरी तक, और इसके एडमिट कार्ड आपको मार्च में मिल जाएंगे, और एग्जाम आपका मई में होगा, हंड्रेड परसेंट मई में होगा आपका एग्जाम, देख सकते हो आप। तो सभी का यही कहना है कि मई में एग्जाम हो जाएंगे, तो अभी आपके पास टाइम है तैयारी का। तो तैयारी वैसे हमने भी करवा रखी है कोर्स के माध्यम से, अब आप कर सकते हो, ज़्यादा प्राइस नहीं है। अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो उसका प्रोसेस चलिए हम आपको दिखा देते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पे आना है, यहाँ पर आपको सर्च करना है MKS academy. दस हज़ार विद्यार्थी जुड़ चुके हैं और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। ये आपको बाय करना है, यानी कि पहले तो उसको डाउनलोड कर लेना आप, लिंक नीचे दे रखा है। डाउनलोड होने के बाद इस प्रकार का ओपन हो जाएगा विद्यार्थियों। सो ये आपको दिखेगा NEET और बीएससी, ठीक है। ये वाला आपको बाय कर लेना है, प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है तो आपको देख लेना है यहाँ पर। अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है, कोई इश्यू आता है, कोई प्रॉब्लम आती है, तो ये ऑनलाइन कोचिंग के यहाँ पर व्हाट्सअप नंबर है eight three zero two one zero double five five eight, इन पर आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हो, तो हम आपकी हेल्प करेंगे यहाँ पर ऑनलाइन कोचिंग से जोड़ने के लिए। अब चलिए विद्यार्थियों यहाँ पर बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कि आप में क्या-क्या योग्यता होना चाहिए। भारत के नागरिक आप होना चाहिए, ठीक है, और किसी भी स्टेट से हो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पर आधार कार्ड आपका होना चाहिए आईडी के तौर पे जब आप अप्लाई करोगे ना तो। अब यहाँ पर आपकी उम्र भी देखो प्रॉपर होनी चाहिए, लिमिट यहाँ पर रखा गया है एज का, तो कम से कम सत्रह साल आपकी उम्र होना चाहिए, तभी आप यहाँ पर NEET का फॉर्म भर सकते हो, सत्रह साल।
बिफोर इकतीस दिसंबर, दिसंबर से आपको काउंट करना होगा, दिसंबर तक आपको काउंट करना है। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उससे लेकर दिसंबर तक आपको काउंट करना है। अगर सत्रह साल हो गया तो टिक कर सकते हो आप, अप्लाई कर सकते हो। क्लियर। अब यहाँ पर देखो विद्यार्थियों, मैक्सिमम तो यहाँ पर पच्चीस दे रखा है, बट यहाँ पर गवर्नमेंट द्वारा इसको एक्सटेंड कर दिया गया है, यानी कि नो एज लिमिट रखा गया है काफ़ी बार, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से पाँच छः अटेम्प्ट दे सकते हो। क्लियर। अब यहाँ पर बात कर लेते शैक्षणिक योग्यता यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो वही है कि पहले तो आपका दसवीं पास होना जरूरी है, ये तो है ही सही। और रही बात बारहवीं की, तो बारहवीं में आपके फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होना चाहिए, सिंपल। बायोलॉजी वाले विद्यार्थी इसको भरेंगे, मैथमेटिक्स वाले नहीं भर सकते, ठीक। तो बायोलॉजी आपके पास होना चाहिए बारहवीं में, और बारहवीं चाहे आपका पास हो कोई दिक्कत नहीं, या फिर आप अभी बारहवीं में पढ़ रहे हो तो भी भर सकते हो। क्लियर। अब बढ़ते आगे की ओर। अब देख लेते आपके NEET 2023 का एग्जाम पैटर्न किस प्रकार का पैटर्न रहने वाला है। तो ऑफलाइन आपका एग्जाम होगा, 180 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के, और यहाँ पर तीन हावर्स, तीन घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा। कौन कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन आएंगे, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। बायोलॉजी में जूलॉजी से भी आएंगे और बॉटनी से भी प्रॉपर क्वेश्चन आएंगे बराबर, ठीक है। लैंग्वेज यहाँ पर काफ़ी सारी रहेगी, है ना, कोई दिक्कत नहीं है, जैसे आप चाहो वो फिलअप कर देना। इंग्लिश, हिंदी, तमिल सारी भाषाएं रहेगी। और यहाँ पर कोई भी क्वेश्चन अगर आप सही करते हो तो उसका चार अंक आपको मिलेगा। अगर कोई क्वेश्चन आप गलत करते हो तो माइनस वन यहाँ पर रहने वाला है, तो इसका थोड़ा ध्यान रखना, नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर रहने वाली है। तो जो क्वेश्चन आपको आता है उसको प्रॉपर आपको करना है, और वैसे भी डरना बिल्कुल भी नहीं है। अधिकतर जो क्वेश्चन है वो बायोलॉजी से ही बनते हैं, पचास परसेंट पेपर बायोलॉजी का ही होता है। जैसे एक सौ यहाँ पर एक सौ अस्सी है ना, तो नाइन्टी क्वेश्चन तो आपके बायोलॉजी का ही बनेंगे, पचास परसेंट हिस्सा बायोलॉजी का। एनसीईआरटी पढ़ के भी काम चला सकते हो आप। बाकी यहाँ पर पच्चीस परसेंट आपका फिजिक्स, पच्चीस परसेंट आपका केमिस्ट्री, और इनमें भी आप थ्योरी के क्वेश्चन करके आराम से यहाँ पर कर सकते हो सक्सेस हासिल। अब यहाँ पर विद्यार्थियों अगर हम सिलेबस की बात करें तो सिलेबस में आपका इलेवेंथ और ट्वेल्थ का एनसीईआरटी यहाँ पर रहता है, जिसमें से बेसिक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ट्वेल्थ का रिप्रोडक्शन, चाहे वो मेल रिप्रोडक्शन हो या फिर फीमेल रिप्रोडक्शन। यहाँ से तो क्वेश्चन प्रॉपर बनता है, हमेशा बनता है। इसके अलावा बायोलॉजी एंड ह्यूमन वेलफेयर, क्योंकि आप मेडिकल फील्ड में जा रहे हो ना, तो उसी से रिलेटेड क्वेश्चन अधिकतर यहाँ पर बनते हैं। जेनेटिक्स के क्वेश्चन यहाँ पर आते हैं, इकोलॉजी के क्वेश्चन यहाँ पर आते हैं। इलेवेंथ में अधिकतर जो क्वेश्चन बनते हैं वो आपके डाइवर्सिटी के क्वेश्चन बनते हैं, प्लांट से बनते हैं, क्योंकि इसमें आपका बॉटनी भी है, इसलिए प्लांट फिजियोलॉजी, ह्यूमन फिजियोलॉजी पूरा हम आपको पढ़ा देंगे MKS ACADEMY APP के माध्यम से। तैयारी तो हम करवा देंगे, चिंता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। विद्यार्थी तो बहुत ही आसान है, अगर आप थोड़ा सा ठान लो ना तो आराम से कर सकते हो, आप घर बैठे भी तैयारी कर सकते हो। आपका बस इलेवेंथ और ट्वेल्थ वापस रिवीजन करना है, थोड़ा सा डीपली पढ़ना है और कुछ नहीं करना। और यहाँ पर चिंता तो आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। पचास परसेंट तो बायोलॉजी है आपकी, जिसने एनसीईआरटी की किताब अच्छे से पढ़ ली तो पचास परसेंट नंबर तो आपके वहीं से आ गए। अब यहाँ पर आप देख लो केमिस्ट्री का syllabus, solid state solution, surface chemistry, eleventh से भी आप देख सकते हो। केमिस्ट्री का ये आपका रहने वाला है। और ये रहा आपके फिजिक्स का सिलेबस, करंट इलेक्ट्रिसिटी पूरा वही है जो आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ में पढ़कर आ रहे हो। बस आपको पता होना चाहिए कब पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, टॉपिक क्या पढ़ना है, और वो हम आपको पढ़ाएंगे MKS ACADEMY APP पर। तो अगर आप भी घर बैठे तैयारी करना चाहते हैं तो डाउनलोड कीजिए MKS ACADEMY APP को, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।